जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम संतान सप्तमी की पूजा विधि व्रत कथा सुना रहे हैं। इसके सुनने मात्र से संतान की प्राप्ति होती है, संतान की दीर्घायु होती है। यह व्रत बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। जिन भी दंपतियों को संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो उन्हें यह व्रत अवश्य करना चाहिए। उसी की हम जानकारी दे रहे हैं कि आपको किस प्रकार यह व्रत करना चाहिए, क्या भोग लगाना चाहिए और किस कथा का श्रवण करना चाहिए। तो दोस्तों, उसकी संपूर्ण जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, संतान सप्तमी का व्रत हिंदू पंचांग के अनुसार देखिए भादो मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन मनाया जाता है। इसे देखिए Lalita saptami भी कहा जाता है, संतान साते भी कहा जाता है कई जगह पर। और यह संतान की दीर्घ आयु के लिए माताएं रखती हैं, उसके सभी कष्टों को दूर करने के लिए यह व्रत किया जाता है। और जिनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है उन्हें यह व्रत अवश्य करना चाहिए। यह व्रत स्त्रियां पुत्र प्राप्ति की इच्छा हेतु करती हैं। यह व्रत संतान के समस्त दुख परेशानी के निवारण के उद्देश्य से किया जाता है। संतान की सुरक्षा का भाव लिए स्त्रियां इस व्रत को पूरे विधि विधान के साथ करती हैं। यह व्रत माता पिता दोनों मिलकर संतान के सुख के लिए रखते हैं और दोनों ना रख सके तो एक को तो अवश्य रखना चाहिए। अब इसकी पूजा विधि। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन प्रातः जल्दी उठकर स्नान कर माता पिता संतान प्राप्ति के लिए अथवा उनके उज्जवल भविष्य के लिए इस व्रत को प्रारंभ करते हैं। यह व्रत की पूजा दोपहर तक पूरी कर ली जाए तो अच्छा माना जाता है। प्रातः स्नान कर स्वच्छ कपड़े पहनकर भगवान विष्णु, गणेश जी और शिव पार्वती की पूजा की जाती है। दोपहर के वक्त चौक बनाकर उस पर भगवान शिव पार्वती की प्रतिमा रखी जाती है। उस प्रतिमा को स्नान कराकर चंदन का लेप लगाया जाता है। अक्षत, श्रीफल यानी नारियल, सुपारी अर्पण की जाती है। दीप प्रज्वलित कर भोग लगाया जाता है। इसमें देखिए पूड़ी का और हलवे का भोग लगाया जाता है भगवान शंकर और माता पार्वती को। संतान की प्राप्ति के लिए या संतान की रक्षा का संकल्प लेकर भगवान शिव को डोरा बांधा जाता है और बाद में इस डोरे को अपनी संतान की कलाई पर बांध दिया जाता है। और जिनको संतान की इच्छा है उन्हें अपने हाथ पर यानी अपनी कलाई पर बांधना चाहिए। इस दिन भोग में खीर पूड़ी का प्रसाद चढ़ाया जाता है और जल से तीन बार घुमाकर भगवान के सामने रखा जाता है। परिवारजनों के साथ मिलकर आरती की जाती है। भगवान के सामने मस्तक रखकर उनसे अपने मन की मुराद कही जाती है, अपनी प्रार्थना कही जाती है और बाद में उस भोग को प्रसाद स्वरूप सह परिवारजनों में आस पड़ोस में वितरित किया जाता है।
पूजा करने के बाद कथा अवश्य सुननी चाहिए। हिंदू व्रत में मिलता है कि संतान सप्तमी का व्रत, जो व्रत कथा है, पति पत्नी साथ मिलकर सुने तो अधिक प्रभावशाली माना जाता है। इस व्रत का उल्लेख श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर के सामने किया था। उन्होंने बताया कि यह व्रत करने का महत्व लोमश ऋषि ने उनके माता पिता देव और देवकी को बताया था। माता देवकी के पुत्रों को कंस ने मार दिया था, जिस कारण माता पिता के जीवन पर संतान शोक का भार था, जिससे उभरने के लिए उन्हें संतान सप्तमी का व्रत करने को कहा गया। अब व्रत कथा। बोलिए गौरी शंकर भगवान की जय। लोमश ऋषि द्वारा संतान सप्तमी की व्रत कथा। अयोध्या का राजा था नरसिंह। उसकी पत्नी का नाम चंद्रमुखी था। चंद्रमुखी की एक सहेली थी जिसका नाम रूपमती था। वह नगर के ब्राह्मण की पत्नी थी। दोनों ही सखियों में बहुत प्रेम था। एक बार वे दोनों सरयू नदी के तट पर स्नान करने गई। वहां बहुत सी स्त्रियां संतान सप्तमी का व्रत कर रही थी। उसकी कथा सुनकर इन दोनों सखियों ने भी पुत्र प्राप्ति के लिए इस व्रत को करने का निश्चय किया, लेकिन घर आकर वे दोनों भूल गई। कुछ समय बाद दोनों की मृत्यु हो गई और दोनों ने पशु योनि में जन्म लिया। कई जन्मों के बाद दोनों ने मनुष्य योनि में जन्म लिया। इस जन्म में चंद्रवती का नाम ईश्वरी एवं रूपमती का नाम भूषणा था। ईश्वरी राजा की पत्नी एवं भूषणा ब्राह्मण की पत्नी थी। इस जन्म में भी दोनों में बहुत प्रेम था। इस जन्म में भूषणा को पूर्व जन्म की कथा याद थी, इसीलिए उसने संतान सप्तमी का व्रत किया, जिसके प्रताप से उसे आठ पुत्र प्राप्त हुए। लेकिन ईश्वरी ने इस व्रत का पालन नहीं किया, इसीलिए उसे कोई भी संतान नहीं थी। इस कारण से उसे भूषणा से ईर्ष्या होने लगी। उसने कई प्रकार से भूषणा के पुत्रों को मारने की कोशिश की, लेकिन उसके भूषणा के व्रत के प्रभाव से उसके पुत्रों को कोई भी क्षति ना पहुंची। थक हार कर ईश्वरी ने अपनी ईर्ष्या एवं अपने कृत्य के बारे में भूषणा से कहा और क्षमा मांगी। तब भूषणा ने उसे पूर्व जन्म की बात याद दिलाई और संतान सप्तमी के व्रत करने की सलाह दी। ईश्वरी ने भी पूरे विधि विधान के साथ व्रत किया और उसे एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। इस प्रकार संतान सप्तमी का व्रत का महत्व जानकर सभी मनुष्य पुत्र प्राप्ति एवं उसकी रक्षा के उद्देश्य से इस व्रत का पालन करने लगे। बोलो गौरी शंकर भगवान की जय। हे गौरी शंकर, इस कथा को सुनने वाला, कहने वाले और हामी भरने वाले की सभी मनोकामनाओं को पूरी करना। दोस्तों, अगर आपको ये कथा और हमारी जानकारी पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। आप सभी को जय श्री कृष्णा।